हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं कि आप सभी फिट एंड फाइन होंगे। आज ये ट्वेल्थ क्लास के लिए मैथमेटिक्स में matrix स्टार्ट किया जा रहा है और ये पहला चैप्टर है। इसमें आप बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट matrix ये पढ़ेंगे कि matrix के बारे में क्या बेसिक इंफॉर्मेशन है और क्या बेसिक्स हैं, matrix क्या चीज़ होती है, इसके बारे में आप पढ़ेंगे। और आप इस पे, किसी तरह से जो इनकी एक्सरसाइज होती हैं उनका भी अध्ययन करना शुरू करेंगे। तो आप सबसे पहले बात आती है matrix का मतलब ये होता है कि aaviyuh, aaviyuh क्या चीज़ है इसके बारे में आपको जानना है। तो एक बेसिक तरीके से हम बताते हैं, जैसे समझ लीजिए कि aaviyuh है क्या, ये आपको समझना है। तो आप एक कॉमन लैंग्वेज सोचिए कि ये आपके लिए एकदम matrix जैसा लग रहा है, वैसा तो अभी शायद aaviyuh ये क्लियर भी नहीं हो रहा होगा। तो आप ये समझिए कि जैसे सपोज किसी के पास कोई डाटा है, डाटा का मतलब कोई डाटा किसी के लिए बोला जा रहा है कि जैसे राम के पास छः किताबें हैं, राम के पास छः किताब है और उसी व्यक्ति के पास बोल दिया जाए दो पेन भी है। तो जब पहले बोला गया राम के पास, राम के लिए बोला जा रहा है कि उसके पास कितनी है, छः किताबें हैं। अगर इस संकेत को हम इस वाले ब्रैकेट में लिखें, राम के पास छः किताब है, अगर ऐसे संकेत में लिखते हैं तो यही संकेत जो इस ब्रैकेट में लिखा जा रहा है इसी को बोलेंगे matrix, matrix लैंग्वेज। अगर इसके पास, राम के पास छः किताब और दो पेन है तो इसको हम matrix के लैंग्वेज में ऐसा लिख सकते हैं, छः किताब और दो पेन। बातें शायद आप लोगों को क्लियर हो रही होंगी। अच्छा, अब इसी में और आगे बात करें कि राम के पास छः किताब दो पेन तो है, उसका कोई फ्रेंड है एक मोहन, सप, सपोज मोहन के पास, मोहन भी उसका एक फ्रेंड है जिसके पास चार किताब और एक पेन है। तो इन दोनों के आंकड़ों को अगर एक ही matrix में इनबिल्ट करना हुआ तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि छः किताब दो पेन किसका है, चार किताब एक पेन किसका है, ये राम का है और ये मोहन का है। ये किसकी संख्या है, ये किताबों की संख्या है, और ये किसकी संख्या है, पेनों की संख्या है। तो इसी लैंग्वेज में अगर हम लिखते हैं इसी को matrix बोला जाता है, इसी को matrix बोला जाता है। matrix यानी कि किसी संकेत को अगर हम एक बड़े वाले ब्रैकेट के अंदर लिख के प्रदर्शित करते हैं तो ये हमारा प्रेजेंटेशन matrix का प्रेजेंटेशन कहलाता है। तो इसमें और आगे बात करते हैं। जैसे कि इसमें आपने ये देखा, ये जो आपको इस तरह से हॉरिजॉन्टल लाइन दिखाई पड़ रही है, इसको बोलते हैं पंक्ति, aaviyuh की पंक्ति। और जो इस तरह से दो दिखाई पड़ रहे हैं स्तंभ, इनको स्तंभ ही कहते हैं, इनको बोलेंगे स्तंभ। ये क्या है? पंक्ति है। और ये क्या है? स्तंभ है। ऐसे ऐसे में जो है इसको बोलेंगे कॉलम और इसको बोलेंगे रो। तो ये क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं aaviyuh की परिभाषा पे बात करते हैं। aaviyuh aaviyuh क्या है ये समझते हैं, aaviyuh की परिभाषा जानते हैं। aaviyuh संख्याओं या फलनों का एक आयताकार क्रम विन्यास है। ये आयताकार क्रम विन्यास है। aaviyuh क्या है? संख्याओं या फलनों का एक आयताकार क्रम विन्यास है। और जो आयताकार विन्यास आपको दिखाई पड़ेगा, इनमें जो संख्याएं मौजूद हैं इनको aaviyuh का अवयव कहते हैं। यानी कि aaviyuh क्या है कि संख्याओं का आयताकार क्रम विन्यास है। aaviyuh क्या है? संख्याओं का आयताकार क्रम विन्यास है। इसमें जो संख्याएं प्रविष्ट की गई होती हैं या इनमें जो संख्याएं होती हैं उनको हम कहते हैं कि aaviyuh का अवयव है। ये क्या कहते हैं? aaviyuh का अवयव है। aaviyuh में बहुत सारे अवयव हो सकते हैं, पंक्ति में भी हो सकते हैं, स्तंभ में भी हो सकते हैं। अब aaviyuh की कोटि समझते हैं। aaviyuh की कोटि ये क्या होती है? मान लीजिए कोई एक aaviyuh है। अच्छा, aaviyuh का रिप्रेजेंटेशन अगर करना हुआ तो aaviyuh को अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल लेटर से यूज करके, यानी कि अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल लेटर्स का यूज करके aaviyuh को दर्शाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कोई एक aaviyuh है, ए बराबर कुछ इस तरह से आपको दे दिया जाए, एक दो तीन पाँच सात तीन एक छः चार, इस तरह से कोई एक aaviyuh आपको दे दिया जाए और इसको बोलेंगे एक aaviyuh ए बराबर इतना है और इसमें ये इनके अवयव हैं। तो aaviyuh को हमेशा अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल लेटर्स के साथ दर्शाया जाता है। तो aaviyuh की कोटि क्या है, यानी कि ऑर्डर ऑफ ए matrix, ये आपको समझना है। ऑर्डर ऑफ ए matrix क्या है?
यानी कि आपको इसमें डिसाइड करना है कि ये किस ऑर्डर का, यानी कि किस क्रम का aaviyuh है। जैसे मैंने यहाँ पे एक aaviyuh लिख रखा है, एक दो तीन पाँच सात तीन एक छः चार। तो इसका ऑर्डर अगर आपको बताना है तो सबसे पहले आप इसमें पंक्तियों की संख्या काउंट कर लें। कितनी पंक्तियाँ हैं? एक दो तीन। तो यहाँ पे यहाँ पे लिखें थ्री, और इसमें कॉलम की संख्या कितनी है वो भी है थ्री। तो इसमें number of row and number of column, ये हो गया इसका ऑर्डर। यानी कि किसी भी aaviyuh का अगर ऑर्डर आपको बताना है तो सबसे पहले आप काउंट करेंगे कितनी पंक्तियाँ हैं उसमें, इसके बाद आप काउंट करेंगे कि कितने उसमें स्तंभ हैं, और वो चीज़ें यहाँ पे क्रॉस में करके लिख देंगे। सबसे पहले आप इस चीज़ को ऐसे याद रखिए, पास से पहले पास से पंक्ति, इसको याद रखें, पास से पहले पास से पंक्ति ही लिखा जाएगा। इसके बाद स्तंभों की संख्या लिख दीजिए काउंट करके, आप एकदम इजीली समझ पाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है कि इसका ऑर्डर आप कैसे बता पाएंगे। तो ये भी बात क्लियर हो गई होगी। अगर इसी क्रम में आगे बात करें तो aaviyuh की कोटि जो यहाँ पे प्रोडक्ट आपको दिखाई पड़ रहा है थ्री क्रॉस थ्री, ये क्या बताता है कि number of element in the given matrix, कि गिवन matrix में कितने एलिमेंट्स हैं वो आपको बताएगा। जैसे थ्री थ्री जा नाइन होता है तो इसमें आप काउंट कर लीजिए नाइन एलिमेंट्स इसमें हैं, थ्री थ्री जा नाइन। और एक देखते हैं, जैसे सपोज एक matrix दिया गया है एक्स और इसमें two one five three seven two इस तरह से हैं, तो इसका ऑर्डर आपको अगर आपको बताना है तो आप कैसे बता पाएंगे। इसमें सबसे पहले आपको काउंट करना है रो की संख्या, तो one row two row three row, three cross number of column two column है टू, तो ये इसका ऑर्डर हुआ। Order of matrix X is कितना है, लिखेंगे थ्री क्रॉस टू, और इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट आप वो बताएंगे थ्री टू जा सिक्स। तो इस तरह से आप इजीली बता सकते हैं कि इसका ऑर्डर क्या है। तो शायद अब ये बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी, मैं एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ। अब आगे बात करते हैं कि अगर किसी matrix को बनाना हुआ तो आप कैसे बना पाएंगे। matrix को बनाने के लिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है, ये ए इज इक्वल टू क्या होता है, यहाँ पे एक बड़ा वाला ब्रैकेट इसमें आई जे और यहाँ पे इसका ऑर्डर लिख दिया जाएगा एम क्रॉस एन। इसके लिए कंडीशंस फॉलो फॉलो होनी चाहिए। क्या कंडीशंस फॉलो होनी चाहिए मैं बताता हूँ कि आई की value is greater than equal to one होनी चाहिए and less than equal to यम होनी चाहिए। अभी मैं इसका मतलब और बताता हूँ आपको। फिर इसके बाद जे की वैल्यू क्या होनी चाहिए? जे की वैल्यू भी ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होना चाहिए एंड लेस देन और इक्वल टू एन होना चाहिए। ये कंडीशंस फॉलो करके एक matrix को बनाया जाता है। जैसे यहाँ पे मैं बनाऊँ एक matrix, तो इसमें देखिए आई आई क्या है, आई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये आपको देखना है। इसमें जो आई है वो किसको दर्शाएगा, पंक्ति को, और जे किसको दर्शाएगा, स्तंभ को। आई किसको दर्शाना चाहिए, पंक्ति को, और जे किसको दर्शाना चाहिए, स्तंभ को। तो आई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, एक से एक के बराबर या एक से बड़ी होनी चाहिए। सही है, एक से स्टार्ट होगा और एक से जब स्टार्टिंग उसकी हो रही है तो एक से बड़ी हो सकती है, यानी कि वन टू थ्री फोर ऐसी पंक्तियाँ होनी चाहिए। लेकिन एम, एम के बराबर हो सकती है, एम पंक्तियाँ हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। सिमिलरली यहाँ भी जे की वैल्यू क्या है, वन से स्टार्ट होनी चाहिए, बिल्कुल हो सकती है, एक कॉलम हो सकता है या एक, एक से बड़ा भी हो सकता है, दो भी, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। कहने का मतलब दो तीन चार पाँच, और एटलीस्ट आपके कितने हो सकते हैं, एन कॉलम हो सकते हैं। अगर यम यहाँ पे पंक्तियों के लिए यूज किया गया है, एन किसके लिए यूज किया गया है, स्तंभों के लिए, तो यन तक ही हो सकता है। यहाँ पे वैसे पंक्तियाँ भी यम तक हो सकती हैं और स्तंभ कहाँ तक हो सकते हैं, यन तक हो सकते हैं, एक से स्टार्ट होके यन तक हो सकते हैं। तो आई होप ये बातें समझ में आ गई होंगी। एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। मान लीजिए कि आपको एक matrix बनाना है, I is equal to आपको गिवन हो गया वन टू थ्री और जे की वैल्यू वन टू थ्री। तो आपको एक matrix बना के देना है कि आपका matrix किस तरह से बनेगा, आप उसको बनाइए। तो आप जानते हैं कि matrix सपोज ए है, तो ए इज इक्वल टू क्या होता है, ए इज इक्वल टू और थ्री क्रॉस थ्री का आपको बनाना है, ये भी ध्यान रखिए, आपको थ्री क्रॉस थ्री का बनाना है। तो इसमें नंबर ऑफ रो भी उतना ही होना चाहिए और नंबर ऑफ कॉलम भी उतना ही है। तो आप कैसे बना पाएंगे, ए इज इक्वल टू सबसे पहले I is equal to one, यानी कि A I is equal to one, J is equal to one, ये बन गया। ये भी पॉसिबल है, I is equal to one, J is equal to two, possible है। पहले इसका हम ले रहे हैं वन और इन सभी के साथ में लिख देते हैं, पहले पंक्तियां बनेंगी तो, और I is equal to कितना, वन, पहली पंक्ति के साथ में, और ये तीसरा कॉलम आप ले रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे, ये बन गया। फिर इसके बाद A is equal to two, one, A two two, A two three, A three one, A three two and A three three. इस तरह से आपका matrix बन जाएगा। बातें समझ में आ गई होंगी। इसका ऑर्डर कितना है, थ्री क्रॉस थ्री का ऑर्डर है। मतलब सबसे पहले आपको इसी को फॉलो करना है। जब आप वन लें तो वन लें, यानी कि पहले प्लेस पे आपका वन वन बना, फिर पहले ही पंक्ति में दूसरा स्तंभ ये बना, पहली ही पंक्ति में तीसरा स्तंभ ये बन गया। तो पहले का काम तो पहली पंक्ति का आपने क्लियर कर दिया। फिर दो का जब लेंगे, दो का वन के साथ में करेंगे, यानी कि दूसरी पंक्ति में पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति में दूसरा स्तंभ, तीसरी पंक्ति में तीसरा स्तंभ, सॉरी दूसरी पंक्ति में तीसरा स्तंभ बन गया। अब इसी तरह से तीसरी पंक्ति में पहला स्तंभ, तीसरी पंक्ति में दूसरा स्तंभ, तीसरी पंक्ति में तीसरा स्तंभ, इस तरह से आपका matrix बहुत आसानी से बन जाएगा। आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं कुछ और एग्जाम्पल्स के सहारे आगे की तरफ। सपोज करिए कि एक एग्जाम्पल आपको दिया गया और ये बोला गया कि एक matrix की रचना करिए और आपको इन शॉर्ट फॉर्म उसको रिप्रेजेंट करके दे दिया गया कि आपको एक three cross two, three cross two order का एक matrix बनाना है, जिसके लिए आपका जो एलिमेंट है वो A I J is equal to कितना है, सपोज करिए आई प्लस टू जे, कुछ इस तरह से है। उसका जो एलिमेंट है ऐसे शो हो रहा है, यानी कि हर एक एलिमेंट के लिए आई जे के थ्रू आपको एक थ्री क्रॉस टू ऑर्डर का एक matrix बनाना है। तो फोकस इस बात पे करिए कि थ्री क्रॉस टू मतलब इसमें नंबर ऑफ रो थ्री है और नंबर ऑफ कॉलम टू है। तो आप सीधे सीधे लिख लीजिए, सपोज matrix ए है तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, थ्री क्रॉस टू के लिए नंबर ऑफ रो कितने हैं, A eleven, A twenty one and A thirty one. Three row तो क्लियर हो गया, और कॉलम कितने हैं, टू, तो यहाँ पे A one two, A two two, A three two. इस तरह से आपका इसका ऑर्डर कितना है, थ्री क्रॉस टू, ये तो बन गया। अब आपको क्या करना है, बेसिक सबसे पहले यही बनाइए। अब ये बनाने के बाद ये कंडीशंस फॉलो कराइए, क्योंकि आई जे आई जे सब है, है ना। अब I is equal to one रखेंगे तो यानी कि आपको सपोज ए इलेवन की वैल्यू फाइंड करनी है, A eleven is equal to कितना हो जाएगा, ये कंडीशंस आप देख रहे हैं, ए आई के स्थान पे वन है, जे के स्थान पे भी वन है, तो यहाँ पे भी वही रखिए, कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा वन प्लस टू, यानी कि कितना आएगा, ए इलेवन की वैल्यू आ जाएगी थ्री।
सिमिलरली ए ट्वेल्व की वैल्यू कितनी हो जाएगी, A twelve is equal to आप जब फाइंड करेंगे तो वन और टू टू जा फोर, यानी कि one plus four is equal to कितना हो जाएगा, फाइव। ए ट्वेंटी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए ट्वेंटी वन जब फाइंड करेंगे तो टू टू जा फोर, आई होप that four आएगा। यहाँ पे two plus two into one it means is that कितना, फोर। एंड ए ट्वेंटी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी तो सिक्स आएगा, क्योंकि आप ट्वेंटी टू की वैल्यू फाइंड करने हैं तो टू इंटू टू मीन्स कितना, सिक्स। ए थर्टी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए थर्टी वन की वैल्यू जब आप फाइंड करेंगे तो यहाँ पे three plus two into one it means is that कितना हो जाएगा, फाइव। और ए थर्टी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए थर्टी टू की वैल्यू जब आप फाइंड करेंगे तो आपको मिल जाएगा कितना, ए थर्टी टू। इसका मतलब ये है कि आपको थर्टी टू की वैल्यू फाइंड करनी है, three plus two into two, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा सेवन। अब एग्जैक्टली अब ये सारी वैल्यू यहाँ पे आप रख सकते हैं, मतलब आपका जो matrix बनेगा ए इज इक्वल टू कितना, ए इलेवन की वैल्यू कितनी है, ए इलेवन की वैल्यू थ्री है, ए ट्वेल्व की वैल्यू कितनी है, फाइव है, ए ट्वेंटी वन की वैल्यू कितनी है, फोर है, ए ट्वेंटी टू की वैल्यू कितनी है, सिक्स है, ए थर्टी वन की वैल्यू फाइव है और ए थर्टी टू की वैल्यू कितनी है, सेवन है। ये आपका matrix बन जाएगा और इसका ऑर्डर होगा थ्री क्रॉस टू का। नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, सिक्स हैं। तो इस तरह से बहुत आसान तरीके से आप किसी भी कंडीशंस, गिवन कंडीशंस पर matrix के एलिमेंट्स को फाइंड कर matrix के ऑर्डर को फॉलो करते हुए कोई भी matrix बना सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं type of matrices. Type of matrices कितने होते हैं या कैसे होते हैं। तो सबसे पहले इसमें देखते हैं, पहला है जो इसको बोलते हैं स्तंभ aaviyuh. स्तंभ aaviyuh ये क्या होता है इसके बारे में आपको समझना है। तो एग्जैक्टली नाम से ही लग रहा है कि इसमें स्तंभ ही मैक्सिमम होगा, यानी कि ऐसा aaviyuh जिसमें नंबर ऑफ, ऐसा आप समझ लीजिए कि ऐसा aaviyuh जिसमें एक स्तंभ होता है, ऐसा aaviyuh जिसमें एक स्तंभ बनता है केवल, उसमें नंबर ऑफ रोज कुछ भी हो सकती हैं। तो ऐसे aaviyuh को हम क्या कहते हैं, स्तंभ aaviyuh। जैसे यहाँ पे मैं एक लिखूं एक तीन पाँच, ऐसा एक कोई matrix दिया गया हो तो ऐसे aaviyuh को स्तंभ aaviyuh कहते हैं। पंक्ति aaviyuh सेम इसी का उल्टा, जिसमें पंक्तियों की संख्या एक aaviyuh पंक्ति aaviyuh तभी होगा जब उसमें केवल एक ही पंक्ति होगी और कॉलम कुछ भी हो सकते हैं।
सपोज यहाँ पे आपका ये इस तरह से बन जाए, यही पलट दिया जाए, एक तीन पाँच ऐसे लिख दिया जाए, तो ये हमारा रो में दिखाई पड़ रहा है। कॉलम तो इसमें तीन है, यहाँ पे कॉलम एक है, पंक्तियाँ तीन है, तो यहाँ पे कॉलम क्या है, थ्री है, बट रो एक, वो एक ही है, तो इसको हम बोलेंगे पंक्ति aaviyuh, पंक्ति aaviyuh. और इसके बाद आता है स्क्वायर matrix, यानी कि वर्ग aaviyuh. वर्ग aaviyuh क्या होता है, आप इसको बहुत आसानी से समझ पाएंगे कि कोई भी matrix अगर देखो तो सबसे पहले उसके ऑर्डर पे आपका ध्यान जाना चाहिए कि उसका ऑर्डर क्या है। ऑर्डर जैसे वन क्रॉस वन है, या टू क्रॉस टू है, या थ्री क्रॉस थ्री है, या फोर क्रॉस फोर है, इस तरह से अगर है तो ऐसे matrix के ऑर्डर अगर आपको दिखाई देते हैं तो आप डायरेक्ट बोलिए कि वो हमारा क्या है, एक वर्ग aaviyuh. वो आपका जो उसका एलिमेंट बनाएगा आयत के अंदर, वो आपको कुछ वर्गाकार ही दिखाई पड़ेगा। सपोज वन टू थ्री वन, इसका ऑर्डर टू क्रॉस टू है, देखिए ये वर्ग जैसा लग रहा है। यहाँ पे एक और बता देते हैं, जैसे यहाँ पे three one two three one seven nine two three, देखिए इसमें भी थ्री क्रॉस थ्री इसका ऑर्डर है और ये एक वर्ग जैसा लग रहा है, तो ये वर्ग aaviyuh है, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए अब आगे बात करते हैं अगली टाइप के बारे में, विकर्ण aaviyuh. विकर्ण aaviyuh ये वर्ग aaviyuh का ही एक मॉडिफाइड, ऐसा समझ लीजिए कि ये विकर्ण aaviyuh का एक मॉडिफाइड टाइप है। इसमें क्या है कि इसमें कंपलसरी ये है कि अगर कोई हमारा वर्ग aaviyuh दिया गया होगा और उसके डायगनल्स को छोड़कर अगर सारे एलिमेंट्स जीरो हैं तो ऐसे aaviyuh को हम क्या कहते हैं, विकर्ण aaviyuh कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए सपोज, सपोज करिए यहाँ पे एक स्क्वायर matrix आपको दिया गया है, मैं टू क्रॉस टू का ही ऑर्डर लेके बताऊंगा, टू जीरो और यहाँ पे जीरो फाइव, कुछ इस तरह से है। तो ये वाला डायगोनल आपको लेना है, इस डायगोनल को छोड़ के देखिए इसमें बाकी जो ये डायगोनल है इसकी बात नहीं कर रहे हम, ये वाला डायगोनल छोड़ के इसी साइड का डायगोनल जो आपको पहले मिलेगा, पहले एलिमेंट के साथ में जो डायगोनल बनेगा उसके एलिमेंट को छोड़ के बाकी देखना है कि सभी एलिमेंट्स ज़ीरो हैं कि नहीं हैं। बाकी सभी एलिमेंट्स अगर ज़ीरो हैं तो आप बोलेंगे ये कैसा aaviyuh है, विकर्ण aaviyuh है। इसका ऑर्डर क्या है, टू क्रॉस टू। ये देखिए एक वर्ग aaviyuh भी है लेकिन इसके साथ साथ ये विकर्ण aaviyuh भी है। इसी तरह से थ्री क्रॉस थ्री में बता सकते हैं आप, थ्री क्रॉस थ्री का ही एक एग्जाम्पल बताते हैं। सपोज करिए कि यहाँ पे टू जीरो जीरो Zero one five, sorry zero और ज़ीरो थ्री, सॉरी यहाँ भी ज़ीरो रहेगा और यहाँ पे टू। ऐसे अगर यहाँ पे एक matrix आपको थ्री क्रॉस थ्री का दिखाई पड़ रहा है और इसका भी देखिए डायगोनल, एक डायगोनल ये जो फर्स्ट एलिमेंट के साथ में जुड़ा होगा, इस डायगोनल के एलिमेंट्स को छोड़ के बाकी सभी एलिमेंट्स क्या हैं, जीरो हैं। तो इसको भी हम बोलेंगे कैसा matrix है, इसको वो बोलेंगे हम कि ये हमारा डायगोनल matrix है, मतलब विकर्ण aaviyuh है। अब आपको समझना है अगली टाइप के बारे में, जिसे बोलेंगे अदिश, अदिश aaviyuh. अब क्या था कि विकर्ण aaviyuh वर्ग aaviyuh का मॉडिफाइड था, अब अदिश aaviyuh जो है ये विकर्ण aaviyuh का मॉडिफाइड है। इसमें क्या है स्पेशलिटी ये देखनी है कि यदि किसी विकर्ण aaviyuh में विकर्ण के सभी अवयव आपस में समान हैं, विकर्ण के सभी अवयव आपस में समान हैं, तो ऐसे विकर्ण aaviyuh को हम क्या कहेंगे, अदिश aaviyuh. जैसे समझ लीजिए कि यहाँ पे एक आपको एक matrix दिया गया और यहाँ पे टू जीरो और यहाँ पे जीरो टू। देखिए ये विकर्ण aaviyuh तो है, लेकिन विकर्ण aaviyuh के साथ साथ ये कैसा aaviyuh है, अदिश aaviyuh है। ये वर्ग aaviyuh है, विकर्ण aaviyuh भी है और अदिश aaviyuh भी है। क्लियर हो गई होगी बात। यानी कि अभी जो यहाँ पे मैंने एग्जांपल बताया था, अगर ये भी टू हो जाए तो ये हमारा कैसा होगा, अदिश aaviyuh का प्रकार हो जाएगा, यानी कि ये अदिश aaviyuh हो जाएगा। यहाँ पे अगर ये टू है, ये फाइव है और ये भी फाइव अगर हो जाता है, ये भी फाइव अगर हो जाता है, तो ये हमारा कैसा aaviyuh हो जाएगा, अदिश aaviyuh. तो अगले टाइप के बारे में बात करते हैं जिसे हम बोलेंगे तत्समक aaviyuh. नाम से ही कुछ आपको लग रहा होगा कि तत्समक aaviyuh क्या हो सकता है। तत्समक की बात कर रहे हैं हम, इसको बोलते हैं आइडेंटिटी matrix. ये क्या होता है तत्समक aaviyuh, मतलब इसमें क्या है कि इसमें जो भी विकर्ण के, ये भी आपका स्क्वायर से ही बनेगा, यानी कि स्क्वायर matrix का ही टाइप है। अब स्क्वायर matrix के टाइप में आपने जो डायगोनल matrix पढ़ा कि डायगोनल्स के एलिमेंट को छोड़ के बाकी सारे एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, जीरो होने चाहिए, तो वो हमारा क्या होगा, डायगोनल्स matrix होगा। और उसका मॉडिफाइड आपने पढ़ा क्या, अदिश यानी कि स्केलर matrix. अब आइडेंटिटी क्या है कि ये भी एक स्क्वायर टाइप का ही बनेगा, यानी कि A is equal to suppose आपका one zero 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 one zero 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 one ऐसा है, यानी कि जो इसका डायगोनल है इसके सारे एलिमेंट सिर्फ वन वन ही होंगे, यानी कि आइडेंटिटी मतलब वन आइडियल है ये कि डायगोनल्स में जो एलिमेंट्स हैं वो सब वन वन ही होने चाहिए और इसके बाद के जो एलिमेंट हैं वो सभी जीरो होने चाहिए। तो ऐसे matrix को हम बोलेंगे कैसा matrix, आइडेंटिटी matrix. मतलब इसमें डायगोनल्स के जो एलिमेंट्स हैं वो सिर्फ वन वन होंगे, सिर्फ और सिर्फ वन ही, वन के स्थान पे टू नहीं हो सकता है, और सभी वन वन होने, होने चाहिए। ऐसा नहीं कि इसमें कि कोई दूसरा कुछ हो जाएगा। अगर थ्री क्रॉस थ्री का लेंगे या फिर हम टू क्रॉस टू की बात करें तो इसमें वन जीरो जीरो वन ऐसा अगर होगा तो ये टू क्रॉस टू ऑर्डर का ही matrix है, ये भी हमारा आइडेंटिटी matrix है। अब इसमें लास्ट एक और आपको समझना है, जीरो matrix क्या है। जीरो matrix ये क्या होता है इसके बारे में आप समझ लीजिए। नाम से ही लग रहा है जीरो matrix, यानी कि ऐसा matrix जिसके सभी एलिमेंट्स क्या हो, जीरो हो। ऐसे matrix को हम क्या कहते हैं, जीरो matrix, यानी कि शून्य aaviyuh. यानी कि ये matrix हमारा ऐसे भी हो सकता है, यानी कि एक ही एलिमेंट हो, ए इज इक्वल टू हमारा जीरो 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 ये भी हो सकता है, और ए इज इक्वल टू हमारा अगर हम zero zero triple zero triple zero again triple zero इस तरह से हो, तो ऐसे matrix को हम कहेंगे कि हमारा ये जीरो matrix है। क्लियर हो गई होगी बात। अगर आपको सारी बातें समझ में आ गई हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।